हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो आज आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही मज़ेदार स्टार्टर्स की रेसिपी। तो इसे मैंने अपने स्टाइल में बनाया है। ये Paneer की रेसिपी है, ज़रूर से ट्राई करना। एकदम क्रिस्पी है, अंदर से Paneer सॉफ्ट है और बहुत ही फ्लेवरफुल है रेस ये रेसिपी। तो ज़रूर से ट्राई करना। अगर रेसिपी अच्छी लगे लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट करना और जो चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना ना भूलना। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैंने 300 ग्राम Paneer लिया है और इसे हमें इस तरह से स्ट्रिप्स में कट कर लेना है और हमें इसे थिक कट करना है। इसकी थिकनेस इतनी होनी चाहिए। तो सारे हम पीसेस कट कर लेंगे। ये मैंने सारे Paneer को कट कर कट कर लिया है। इसे हम साइड पे रख लेंगे। एक बोल लेंगे, इसमें आधे नींबू का रस निचोड़ेंगे, वन टीस्पून सिरका मिलाएंगे, one tablespoon chilli sauce, half teaspoon नमक, half teaspoon red chilli powder. इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है और इसमें हमें Paneer को मैरिनेट करना है। इससे Paneer में बहुत ही अच्छा सा एक फ्लेवर आएगा। Paneer हमारा बिल्कुल भी फीका नहीं लगेगा और बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल लगेगा इस तरह से मैरिनेट करने में। तो इसे हमें दो घंटे के लिए Paneer को मैरिनेट करना है। इस तरह से ढक के हमें फ्रिज में रख देना है Paneer को दो घंटे के लिए। एक बॉल लेंगे, इसमें एक चौथाई कप चावल का आटा, एक चौथाई कप चने का आटा, बेसन, half teaspoon ginger powder, half teaspoon garlic powder, half teaspoon onion powder, half teaspoon नमक और one teaspoon red chilli powder. इसमें हम थोड़ा पानी डाल के एक अच्छा सा मीडियम थिक गोल घोल बनाएंगे इसका। हमने जो मैरिनेशन करके लिए रखा था इसमें विनीगर और लेमन का, तो वो भी पानी इसमें हम मिला लेंगे। अच्छी तरह सारा Paneer हमारा गिर गया, ऐसे निकाल लेते हैं। तो मिक्स करना है इसी तरह से हम अच्छी तरह से कि कोई लम्स ना रहे। इसमें और थोड़ा पानी डालेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसमें हम मिलाएंगे कटा हुआ हरा धनिया थोड़ा सा और इसे मिक्स करना है।
इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए थिक इतनी। ये ब्रेड लिया है, ये ब्रेड मैंने दो दिन पुराना ब्रेड लिया है। इस इस रेसिपी में हमें बासी ब्रेड ही यूज़ करना है, फ्रेश नहीं यूज़ करना है और इसे हमें रफली चॉप करना है। इसके हमें छोटे बड़े चंक्स चाहिए। तो इस तरह से हमें कट करना है। इसमें टोटल मैंने बारह ब्रेड का यूज़ किया है। ये मैंने सारे ब्रेड को कट कर लिया है। Paneer को थोड़ा हम ऊपर नीचे करके मिक्स कर लेंगे। अब कोट करेंगे हम बेसन के घोल में और ब्रेड क्रम्स में इसे कोट कर लेना है। हल्के हाथों से दबा दबा के इसे करना है, इजीली कोट हो जाता है। देखिए इसी तरह से हम सारे Paneer के पीस को बेसन के अंदर और ब्रेड के अंदर कोट कर लेंगे। सारे हो गए हैं हमारे पीस रेडी। तो इसे हमें फ्राई करेंगे। तेल हमारा एकदम गर्म होना चाहिए और इसे हम हाई फ्लेम पे फ्राई करना है एकदम क्रिस्पी होने तक। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, एकदम क्रिस्पी है, बहुत ही फ्लेवरफुल है। तो ज़रूर से ट्राई करना, बहुत ही पसंद आएगी सभी को, घर में बच्चों को पसंद आएगी, फैमिली में हर किसी को पसंद आएगी ये रेसिपी। ये हमारा फ्राई हो चुका है Paneer, तो इसे हम निकाल लेते हैं। दूसरे पीसेस को भी हम साथ ही साथ फ्राई कर लेंगे। देखिए कितना क्रिस्पी फ्राई हुआ है। तो ज़रूर से ट्राई करना, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। स्टार्टर्स में बनाइए और इसे आप हरी चटनी के साथ ही सर्व करिए, बहुत मज़ेदार है, सबको पसंद आने वाली रेसिपी है। तो चलिए फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी का, रेसिपी के साथ। चलिए बाय बाय।